प्रिय बच्चों, हिंदी की कक्षा में आप सबका हार्दिक स्वागत है है ना? तो आज मैं आपको बालगोबिन भगत के अभ्यास प्रश्न करवाने जा रही हूँ। मुझे आशा है कि आपने जो असाइनमेंट प्रश्न है वो अवश्य कर लिए होंगे। फिर भी किसी को असाइनमेंट प्रश्नों में प्रॉब्लम है तो वो बच्चा मुझसे पूछ सकता है। तो मैं चलती हूँ आपकी जो है अभ्यास प्रश्न की तरफ। तो सबसे पहला प्रश्न है, खेती बाड़ी से जुड़े गृहस्थ बालगोबिन भगत अपनी किन चरित्रिक विशेषताओं के कारण साधु कहलाते थे? इसका आंसर होगा कि बालगोबिन भक्त खेती बाड़ी करने वाले गृहस्थ थे, फिर भी उनका आचरण साधुओं जैसा था। सबसे पहले बात तो ये थी कि वे अपना जीवन साहब को समर्पित किए हुए थे। वे स्वयं को भगवान का बंदा मानते थे। वे अपनी कमाई कमाई पर भी पहले भगवान का हक मानते थे। इसीलिए फसलों को पहले साहब के दरबार में कबीरपंथी मठ में जाते थे और वहाँ से जो भी प्रसाद रूप में मिलता था उसी से अपना गुजारा करते थे। ठीक है, और उन्होंने अपने पुत्र की मृत्यु को भी उत्सव की तरह मनाया। भगत जी कभी किसी के साथ झूठ नहीं बोलते थे, झगड़ा मोल नहीं लेते थे, किसी की कोई भी चीज बिना पूछे नहीं लेते थे, यहाँ तक कि किसी के खेत में भी शौच तक होने नहीं जाते थे। वे ये साधु होने के ही लक्षण हैं। वे अपना तन मन प्रभु भक्ति और भक्ति गीत गाने में लगाया करते थे। ठीक है, ये था पहला प्रश्न। अब दूसरा प्रश्न है कि भगत की पुत्र वधु उन्हें अकेला क्यों नहीं छोड़ना चाहती थी? इसका उत्तर होगा कि भगत की पुत्र वधु जानती थी कि भगत जी संसार में अकेले हैं, उनका एकमात्र पुत्र मर चुका है, वे बूढ़े हैं और भक्त हैं, उन्हें घर बार और संसार में कोई रुचि नहीं है, अतः वे अपने खाने पीने और स्वास्थ्य की ओर भी ध्यान नहीं दे पाएंगे। इसीलिए पुत्र वधु सेवा भाव से उनके चरणों की छाया में अपने दिन बिताना चाहती थी। वह उनके लिए भोजन और दवा दारू का प्रबंध करना चाहती थी। ठीक है, अगला प्रश्न है, भगत ने अपने बेटे की मृत्यु पर अपनी भावनाएं किस प्रकार प्रकट की? इसका उत्तर होगा कि भगत ने अपने बेटे की मृत्यु को ईश्वर की इच्छा कहकर उसका सम्मान किया। उन्होंने उस मृत्यु को आत्मा परमात्मा का शुभ मिलन माना, इसीलिए उत्सव की तरह मनाया। उन्होंने पुत्र के शव को सफेद वस्त्र से ढककर उसे फूलों से सजाया, उसके सराहने दीपक रखा, फिर वे उसके सामने प्रभु भक्ति के गीत गाने लगे। फिर वे खंजरी की ताल पर तल्लीन होकर गाते चले गए। उन्होंने विलाप करती हुई पतोहू को भी उत्सव मनाने के लिए कहा। अगला प्रश्न है, भगत के व्यक्तित्व और उनकी वेशभूषा को अपने शब्दों में अपने शब्दों में चित्र प्रस्तुत कीजिए। ठीक है, अपने शब्दों में चित्र प्रस्तुत कीजिए। ये अगला प्रश्न है। ठीक है, चित्र प्रस्तुत कीजिए। इसका आंसर होगा कि भगत जी गृहस्थ होते हुए भी सीधे साधे भगत भगत साधु थे। ठीक है, उनकी आयु साठ वर्ष से कुछ ऊपर थी। वे मंजोले कद के गोरे चिट्टे आदमी थे। उनके बाल सफेद हो चुके थे। उनका चेहरा सफेद बालों के कारण जगमगाता रहता था।
वे लंबी दाढ़ी और जटाई नहीं रखते थे, कभी वे कपड़े भी बहुत कम पहनते थे, है ना? वे प्रायः कमर में लंगोटी पहने रखते थे। इस उनके सिर पर कबीर पंथों की बांती कनफटी टोपी रहती थी। सर्दियों में वे काला कंबल ओढ़े रहते थे। उनके माथे पर सदा एक रामन चंदन सुशोभित रहता था, ठीक है? भगत जी का व्यक्तित्व गायक भक्तों जैसा था। वह हमेशा खंजरी की ले पर प्रभु भक्ति के गीत गाया करते थे। उनकी इस तल्लीनता सुनने वालों को अपने ओर आकर्षित करती थी, ठीक है? ये हो गया आपका फोर्थ क्वेश्चन। अब है फिफ्थ क्वेश्चन, बालगोबिन भगत की दिनचर्या लोगों के अचरज का कारण क्यों थी? इसका आंसर होगा बेटा, बालगोबिन भगत की दिनचर्या लोगों को हैरान कर देती थी। वे भगत जी की सरलता, सादगी, निस्वार्थता पर हैरान होते थे। भगत जी भूल कर भी किसी से कुछ नहीं लेते थे, बिना पूछे किसी की चीज छूते भी नहीं थे, यहाँ तक कि किसी दूसरे के खेत में शौच भी नहीं करते थे। लोग उनके इस खरे व्यवहार पर मुग्ध थे, ठीक है। लोग भगत जी पर तब और भी आश्चर्य आश्चर्य करते थे जब वे भोर काल में उठकर दो मील स्थित नदी में स्नान कराते थे। वापसी पर वे गांव के बाहर स्थित पोखर के किनारे प्रभु भक्ति के गीत गाया करते थे। उनके इन प्रभाती गानों को सुनकर लोग सचमुच हैरान रह जाते थे, ठीक है। अब है पाठ के आधार पर बालगोबिन भगत की बालगोबिन भगत के मधुर गायन की विशेषताएं लिखिए, ठीक है। तो इसमें आपने लिखना है मधुर गायन की विशेषताएं। तो इसमें आप लिखेंगे, क्वेश्चन नंबर आपका है सिक्स, ठीक है। इसका आंसर होगा बेटा कि बालगोबिन भगत की दिनचर्या लोगों को हैरान करने वाली थी, ठीक है। और वे भगत जी की सरलता, सादगी और निस्वार्थता पर हैरान होते थे। वे भगत जी भूल कर भी किसी से कुछ नहीं लेते थे। वे बिना पूछे किसी की चीज छूते भी नहीं थे, यहाँ तक कि किसी दूसरे के खेत में शौच भी नहीं करते थे। लोग उनके साथ उनके अच्छे व्यवहार पर बहुत ही मुग्ध थे, है ना। अब हैरानी की दूसरी बात क्या थी कि लोग भगत जी पर तब भी आश्चर्य करते थे जब वे भोर काल में उठकर दो मील स्थित नदी में स्नान करने जाते थे। वापसी पर वे गांव के बाहर स्थित पोखर के किनारे प्रभु भक्ति के गीत टेरा करते थे। उनके इन प्रभाती गानों को सुनकर लोग सचमुच हैरान रह जाते थे, ठीक है। अब है सिक्स क्वेश्चन जो है, अब है सिक्स क्वेश्चन, बालगोबिन भगत के मधुर गायन की विशेषताएं लिखिए, ठीक है। जो उससे पहला ऊपर वाला क्वेश्चन था वो था क्वेश्चन कि बालगोबिन भगत की दिनचर्या लोगों के अचरज का कारण क्यों थी। अब मैं बोल रही हूँ आपको क्वेश्चन कि बालगोबिन भगत के मधुर गायन की विशेषताएं लिखो, ठीक है बेटा। इसमें आएगा आंसर कि बालगोबिन भगत प्रभु भक्ति के मस्ती भी मस्ती भरे गीत गाते थे। उनके गानों में सच्ची टेर होती थी। उनका स्वर इतना मोहक, ऊंचा होता था कि सुनने वाले मंत्रमुग्ध हो जाते थे, औरतें उस गीत को गुनगुनाने गुनगुनाने लगती थी। खेतों में काम करने वाले किसानों के हाथ और पांव एक विशेष लय में चलने लगते थे। उनके संगीत में जादुई प्रभाव था, वह मनमोहक प्रभाव सारे वातावरण पर छा जाता था। यहाँ तक कि घनघोर सर्दी और गर्मियों की उमस में भी उन्हें डिगा नहीं पाती थी। ठीक है, ये थे आपके असाइनमेंट सॉरी अभ्यास प्रश्न जो है सिक्स। अब नेक्स्ट जो क्वेश्चन है मैं सेकंड पार्ट में आपको बता रही हूँ। ठीक है, ये आपने सिक्स क्वेश्चन कर लेने हैं और सेकंड पार्ट की वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन आपको एक्सप्लेन करके मैं बता देती हूँ बेटा, ठीक है।